हेलो अब्रीबन वेलकम टू एम उप सक्सेस दोस्तों जैसा कि आप लोग पता है कि कुछ दिनों बाद आपका CBT 2 का एक्जाम होगा जिसमें से आपका दूए स्टेज होने हैं स्टेज ए और स्टेज भी जिसमें से स्टेज ए में जो है आपका न्यू स्लेबर आइड किया ग है जो बेसिकली आपको हिंदी में पढ़ाया जाएगा ठीक है यहां पर आपको क्लासिस चलेंगे वह हिंदी में पढ़ाया जाएगे और यहां पर आपको नोट्स के थूरू पढ़ाया जाएगा जो मेरे द्वारा लिखा गया है मेरे हैंड रैंटिंग से हैं वह उसको जह आपके लिए ज्यादा बेतर है और इससे होगा क्या इससे आपके time के बचत होगा ठीक है आप कम time में जो है बेतर तैयारी कर पाएंगे क्योंकि बहुत सारे online classes में पता नहीं चलता है कि कौन सा चीज हमें note करना है ठीक है कौन सा चीज नहीं करना है तो यहाँ पर basically आपको note सी provide करा दिया जाएंगे PDF के रूप में जो आपके लिए best material होगा आपके cbt2 में जो basic science और engineering का जो portion है उसे आप अराम से cover कर पाऊगे और वहाँ पे जो examinator में आप लगवर-लगवर questions कर रहे होंगे अगर आप यहाँ पर total जो है इसके जो भी series आएंगे basic science और engineering के अगर वो कर ल करेंगा तो इस वीडियो में फिलाल हम यहाँ पर स्लेवर्स डिसकुशन करने वाले हैं तो चलिए स्लेवर्स देखते क्या है basic science और engineering का तो यहाँ पर एक नया चीज है engineering drawing अब बहुत से लोगों ने IT कर रखा है बहुत से लोगों डिप्लोमा है बहुत से लोगों ने बीट प्रोब्लम नहीं होने वाला आप कुछ नहीं जानते हैं या फिर अगर आपने IT कर रखा है और अगर आप वहां पे इंजिनिरिंग ड्राइंग सही से पढ़ें नहीं थे तो भी कोई प्रोब्लम नहीं होने वाला यहाँ पर एक एक चीज आपको समझाया जाएगा basic रूप प्रोजेक्शन पढ़ना है method of first angle and third angle projection पढ़ना है symbol of first angle and third angle projection पढ़ना है तो यह सब प्रोजेक्शन के अंदर पढ़ना है जब हम लोग इसको पढ़ेंगे तो अच्छे से आपको बिल्कुल समझ में आएगा उसके बाद यहाँ पर आपका है next views में आप लोगों आप लोगो कला होती कुछ उप करनों की आफ़सकता होती है तो यहाँ पर उसके बारे में हम लोग पढ़ना हाँ जैसे कि आपका सेट हो गया मीनी ड्राप्टर हो गया, T-square हो गया, पेंसील हो गया, आपका जो है, ड्राइंग बोर्ड हो गया, ड्राइंग सीट हो गया, ये सब के बारे में हम लोग को जो है, इसमें पढ़ना है, उसके बाद नेक्स्ट आपका टॉपिक है यहाँ पे लाइन्स, तो लाइन्स में बेसिकली बहुत तरह का लाइन्स होते है, जैसे हेलेन लाइन, सेंटर लाइन, कंस्ट्रक्शन लाइन, एक्स्टेंशन लाइन, ड्राइन, सेक्शन, तो ये सब के बारे में जो है, आपको लाइन्स में पढ़ना है, उसके बाद है आपका यूनिट्स एंड मेजर्मेंट, तो ये देखा जाए थी, ये दोनों एक ही टॉपिक है, क्योंकि मेजर्मेंट उन्हीं की होती है, जिनकी यूनिट्स होती है, तो ये बिसिकली एक ही टॉपिक है, यूनिट्स एंड मेजर्मेंट, इसमें से बहुत से चीज़ आप अल्रेडी पढ़ चुके होंगे है रा आपने 12 से बहुत कुछ पढ़ा होगा इससे तो कुछ एक स्टेप ही आगे पढ़ना है जादा नहीं पढ़ना है इसमें से उसके बाद यहाँ पे mass, weight and density आता है work, power and energy आता है speed and velocity आता है अगर आप 12 में कुछ भी नहीं पढ़े थे तो भी आपको किसी भी तरह कोई problem नहीं होगा यहाँ पे अब आगे यहाँ पे heat and temperature आपके topic में heat and temperature उसके बाद आपका basic electricity है उसके बाद हम लोग पढ़ना है levers and simple machine के बारे में पढ़ना है ठीक है उसके बाद occupational safety and health के बारे में पढ़ना है आप किसी भी trade का syllabus अगर उठाते हो ठीक है ITI का किसी भी trade का syllabus उठाते हो ठीक है तो आपको theory वाला ठीक है तो आपको जो है first यहाँ पे वहाँ पे chapter आपको मिलने वाला है safety and precaution चाहिए आप filter का उठा लो, electrician का उठा लो, electronics का उठा लो ठीक है मेशनिश्ट का उठा लो, turner का उठा लो तो अगर आप first अगर वहाँ पे theory वाला अगर book उठाते हैं तो आपको जो है first वहाँ पे topic मिलने वाला safety and precaution को लेखे तो वही चीज़ हम लोग यहाँ पे पढ़ना है कि जब workshop में काम करते हैं तो किस तरह से आपको safety बरतना है किस तरह से आपको रखना आपने आपको safety उसके बारे में यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे उसके बाद जो है यहाँ पे environment education है उसके बाद जो है IT literacy है तो यहाँ पे जो है इस प्रकात से आपका slayvars है तो यहाँ पे हम लोग अराम से cover करेंगे एक एक चीज़ को पढ़ेंगे और आपको खुद बखुद समाज में आए दागा जब हम पहला वीडियो इसके upload करेंगे पहले हम लोग start करने वाले engineering grind जो आपको next वीडियो में देखने को मिलेगा engineering grind और आपको उस वीडियो से ही समाज में आ जाएगा कि आपको पूरे slayvars में कहीं भी कुछ भी problem नहीं होने वाला चाहे आप पहले कुछ पढ़े हो या नहीं पढ़े हो कुछ भी problem नहीं होने वाला और अराम से आप सारे topics को अराम से सारे slayvars को आप अराम से cover कर पाओगे तो दोस्तों ये थे आज के slayvars में उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को like जरूर से कर दिजएगा और अपने दोस्तों के साथ इससे share जरूर कर दिजएगा ताकि उनको भी पता चले कि यहाँ पर basic science और engineering आपके होने वाले हैं हिंदी लाइंगवेज में होगा लेकिन अगर कोई इंग्लिस लाइंग्लिस कोई CVC वोर्ट से है और इंग्लिस में पढ़ना चाता है तो उसको किसी भी तरह का problem नहीं होने वाला क्योंकि यहाँ पर एकदम आम भासा में समझाया जाएगा आम भासा म कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद